Welcome to the channel Gyapan Academy. यह वीडियो नॉन हिंदी का है, लेसन 20, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है। इस वीडियो से सबसे ज़्यादा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनने की संभावना है, क्योंकि इस वीडियो में भारत की एक ऐसी वीरांगना, एक ऐसी स्त्री के बारे में हम लोगों को पढ़ना है जिनको देखते ही अंग्रेजों के पैरों तले जमीन खिसक जाता था, जिनका नाम है रानी लक्ष्मीबाई, यानी झांसी की रानी जो है रानी लक्ष्मीबाई, उन्हीं के बारे में हम लोगों को जानना है। जिनके लेखिका है यहाँ पे सुभद्रा कुमारी चौहान। आप लोग याद रखिएगा लेखिका के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था उसके बारे में वर्णन किया गया है। सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा पूरा पूरा कोशिश किया गया है कि अठारह सौ सत्तावन की सभी क्रांतियाँ जितनी भी हुई है, जो भी घटनाएं घटी हैं, जो झांसी की रानी के द्वारा भी जो उनका घटना घटा है उसके बारे में वर्णन किया गया है। देखिए इस कविता में हम लोग देखते हैं, यहाँ लिखा गया है, आप लोग देख सकते हैं कि सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने विरकुट्टी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जमानी थी, और गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी की को करने की सबने मन में ठानी थी। यानी कि उस समय पूरे लोगों का सिंहासन हिल उठा था जब अंग्रेज आए थे, और फिर बूढ़े भारत में भी यानी कि फिर से नया जुनून जगा कि हम अपने आज़ादी को खो चुके हैं, उस आज़ादी को पाएंगे, ये सोच करके काफ़ी अंदर जुनून आया और सब लोगों ने ठान लिया कि हम अंग्रेज़ों को दूर करेंगे, यहाँ से भगाएंगे। यहाँ देखिए अगला लाइन, चमक उठी सन संतावन में, यह अठारह सौ सत्तावन का बात कर रहा है। चमक उठी सन संतावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। यानी कि सन संतावन में तलवार का चमक ये लोग देखे हैं, और बुंदेला एक जाति है, इनके हर एक मुंह से ये बात आज भी निकलता है कि उस समय संतावन की घटना में एक महारानी आई थी, ठीक है। बुंदेले हर बोलो की मुख हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली थी। और वो रानी जो है कितना लड़ी है, कितने मतलब वीरता के साथ, इसमें वो जिक्र किया गया है। कानपुर की नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी, नाना से के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी, बर्छी ढाल कृपाण कटारी उनकी यही सहेली थी। यहाँ पे इसका जो जिक्र किया गया है बर्छी ढाल, यहाँ देखिए बचपन में हम लोगों का क्या होता है कि हम लोग अलग अलग प्रकार का गेम खेलते हैं, लेकिन इसमें इनका यही खेल ही था, बर्छी के साथ खेलना, ढाल के साथ खेलना, मतलब हथियारों से खेलना इनका काम था। यहाँ पे कानपुर की नाना की मुंह बोली का मतलब होता है सिर्फ कहने के लिए बहन जो मुंह से, अपना खून का रिश्ता नहीं होता है, ठीक है। और यहाँ पे लक्ष्मी बाई जो है अपने पिता की एक लौती संतान है, ठीक है। और यहाँ पे नाना संग के संग पढ़ती है और नाना के संग खेली मतलब खेलती है। अगले यहाँ पे लाइन देखेंगे हम लोग, वीर शिवाजी की गाथा है उनको याद जुबानी थी, बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। यानी कि इनको शिवाजी की वीर गाथाओं के बारे में पूर्ण रूप से कहानी याद था। यही सब बुंदेला जाति लोग बता रहे हैं कि उनको वीरता की कहानी तो खुद पूरा अपने से बिना देखे याद रहता है और बुंदेले हर बोलो की और बुंदेले के हर मुंह से एक ही आवाज निकल रहा है कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, वो मर्दाना की तरह लड़ी एक, ठीक है, कहाँ की रानी, झांसी की रानी। अगला लेयर हम लोग देखते हैं। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, देख मराठे पुलकित होते उनकी तलवारों की धार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना, ये थे उनके प्रिय खिलवाड़। हम लोग का अलग अलग मतलब एक फेवरेट खेल होता है, लेकिन यहाँ पे देखिएगा ये पता ही नहीं है कि लक्ष्मी है कि दुर्गा है, ठीक है, वो एक स्वयं एक वीरता की अवतार है, ठीक है। ये लग रहा है कि कहीं से गॉड ने इनको भेजा है ताकि समाज में जितने भी कचरा फैला हुआ है उसको उससे निजात दिलाने के लिए। मराठे लोग इनको देख के काफ़ी पुलकित होते हैं, काफ़ी नहीं होता है कि खुशी से सीना चौड़ा हो जाना, तो काफ़ी इनको प्राउड फील होता है इनकी तलवार के धारों को देख करके। अब ये जब खेल खेलती तो नकली भले युद्ध क्यों ना हो, लेकिन उसमें भी, उस खेल में भी ये कैसे युद्ध किया जाता है, कैसे शिकार किया जाता है, उसके बारे में ये क्या करती थी, वही खेल खेलती थी। अब देखिए अगला लेयर, महाराष्ट्र कुल देवी उनकी भी आराध्या भवानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। यानी कि महाराष्ट्र की कुल देवी इनकी भी आराध्या भवानी थी, यानी कि ये भी उस भवानी की पूजा करती थी। और फिर वही बात कि बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, यानी कि बुंदेला लोग हमेशा एक ही बात बोला है कि बाप रे खूब लड़ी मर्दानी हो तो झांसी वाली रानी थी, अजीब लड़ी है उस युद्ध में, ठीक है। अगला लेयर है, यहाँ देखिएगा, हुई वीरता का वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुई रानी बनाई लक्ष्मीबाई झांसी में। अब देखिए उनकी, उनका शादी हो गया गंगाधर राव जी से, ठीक है, और वो रानी बन गई, यानी कि झांसी की रानी बन गई, इसीलिए उनको झांसी का रानी बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए राजमहल में बजी बधाई खुशियां छाई झांसी में, और सुबट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई झांसी में। और एक तरह से देखा जाए तो वहाँ पे बुंदेलों के लिए वो एक प्रकार का सीख बन के आई, ठीक है, एक प्रकार का ज्ञान बन के आई और पूरे के पूरे राजमहल में बधाइयाँ बजने लगी, ठीक है, जब रानी लक्ष्मीबाई की शादी हुई गंगाधर राव से। अगला लेयर देखते हैं, यहाँ लिखा गया है इसमें, इस कविता में, चित्रा ने अर्जुन को पाया। जिस तरह चित्रा ने अर्जुन को पाया, यानी अर्जुन की शादी चित्रा से हुई, शिव को मिली भवानी थी, यानी शिव जी को पार्वती जी से शादी हुआ था, वैसे ही बुंदेले हर बोलो की, यानी कि बुंदेले के हर मुंह से एक ही आवाज आ रहा था कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अगला लेयर में है, उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियाली छाई, यानी कि पूरा का पूरा सौभाग्य उदित हो गया और पूरे महलों में उजियाला छा गया, उजाला छा गया, ठीक है। किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। लेकिन कहा जाता है कि ज्यादा जो भी खुश होता है तो कहीं ना कहीं से एक परेशानी सामने खड़ी हो जाती है। तो काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़िया कब भाई, रानी विधवा हुई हाय विधि को भी दया न आई, ठीक है। यहाँ पे ये सुभद्रा कुमारी चौहान बोले कि भगवान को भी दया नहीं आया। चलो अच्छा बात है कि शुरू से ही रानी लक्ष्मीबाई को तीर चलाने का शौक था, तो चलो चूड़िया उनमें अच्छा नहीं लगता था, ठीक है, लेकिन विधि को भी दया नहीं आए, बेचारी वो विधवा हो गई, यानी गंगाधर राव इस दुनिया में नहीं रहे, ठीक है, अभी नहीं रहे। उसके आगे घटना देखते हैं क्या हुआ उसके बाद। निसंतान मरे राजा जी, यहाँ पे इस लेयर में देखिएगा कि निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। यानी कि राजा के अभी कोई संतान नहीं हुआ था, यानी निसंतान थे, ठीक है, और वो मतलब मृत्यु उनकी हो गई और पूरी रानी मतलब पूरे शोक में चली गई। अब देखिए, बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्ष आया, राज्य हड़प करने की उसने यह अच्छा अवसर पाया, फौरन फौजे भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया और लावारिस का वारिस बनके ब्रिटिश राज्य झांसी आया। इसमें हम लोग देखते हैं ये कैसे है, यानी कि अब यहां पे बोला जा रहा है कि जैसे ही पता चला अंग्रेजों को कि झांसी के जो राजा हैं इस दुनिया में नहीं रहे, तो उन लोगों को एक बहुत बड़ा अवसर मिल गया झांसी पर कब्जा करने का, और उन्होंने उन्हें मन में ठान लिया कि अब राज्य को हड़प लेना है। वो फौरन आए दुर्ग यानी किला पर आए और उन्होंने अपना झंडा फहरा दिया और वहां पे मतलब उसका कब्जा करने के चक्कर में लग गए। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया है, आंसूपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी। आंसूपूर्ण आंख भरे हुए, क्योंकि रानी तो बहुत शोक और सदमे में थी, ठीक है, तो आंसूपूर्ण अपने झांसी को देखा, अपने राज्य को देखा, ठीक है, झांसी पूरा वीरान पड़ा है, इसके लावारिस की तरह पड़ा है, इसका कोई नहीं है। और फिर से बुंदेले बोले कि ये चीज देखते हुए, और फिर बुंदेला बोल रहा है सब कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, ठीक है। अगले लेयर में लिखा है, छीनी राजधानी दिल्ली की, लिया लखनऊ बातों बात। ये जो लेयर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर पर भी घात, उदयपुर तंजोर सतारा कर्नाटक की कौन भी साथ, जबकि सिंध पंजाब ब्राह्म ब्रह्मा पर अभी हुआ है ब्रज निपात। इसमें बोला जाता है कि पूरा का पूरा हर जगह अंग्रेजों का कब्जा हो गया। यहाँ दिल्ली राजधानी की बात करें तो, लखनऊ की बात करें तो सब लोगों ने हार मान लिया कि अब अंग्रेज सब कुछ कब्जा कर लेंगे। यहाँ पंजाब हो गया, सिंध हो गया, इस सब जगह पर अंग्रेजों का क्या हो गया, कब्जा हो गया। फिर यहाँ पे आगे देखते हैं इस पंक्ति में कि बंगाल मद्रास आदि की भी तो वही कहानी थी। बंगाल में भी वही कहानी था और मद्रास में भी वही कहानी था। बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इनकी कथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। अब जो पीछे घट गया उस घटना को छोड़ो, और फिर आते हैं हम लोग रानी लक्ष्मीबाई के बारे में कि इनकी कथा छोड़कर यहाँ पे हम झांसी के मैदान में अब चले, फिर झांसी के बारे में बात करें जहां पे लक्ष्मीबाई मर्द बने मर्दानों में, यानी वहां लड़ने के लिए एकदम वीर के रूप में खड़ी है। लेफ्टिनेंट वाकर आप पहुंचा आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद्व आसमानों में। और जैसे ही लेफ्टिनेंट वाकर वहां आया, रानी ने अपने तलवार खींचा और फिर द्वंद्व युद्ध यानी कि लड़ाई दोनों में उन लोगों में शुरू हो गई। फिर आगे देखते हैं हम लोग, जख्मी होकर वाकर भागा। आपको पता होना चाहिए कि जब रानी लक्ष्मीबाई युद्ध कर रही थी तो उनके सामने अंग्रेज डर जाते थे कि भारत की एक ऐसी नारी जिनके सामने हम लोग कांप जा रहे हैं, अभी तो ये एक नारी से पाला पड़ा है, अगर पूरे के पूरे भारत हमारे सामने आ जाए, इस तरह से खड़ा हो जाए तो हमारा क्या स्थिति रहेगा। अब देखिए, जख्मी होकर वाकर भागा, उसे अजब हैरानी थी। बेचारा वो हैरान था कि ये कैसे संभव हो गया, एक औरत होकर के और इतना जज्बा इसके अंदर कैसे है, ठीक है। और बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अगला लेयर हम लोग देखते हैं, रानी बढ़ी कालपी आई। वहां पे वो रानी वहां से बढ़ते बढ़ते युद्ध करते करते कालपी पहुंची। कर सौ मील निरंतर पार, लगभग सौ मील वो पार कर रही है। घोड़ा चक्कर घोड़ा चक्कर गिरा भूमि पर गया स्वर्ग तत्काल सीधार, और घोड़ा वहीं पे चक्कर खा के गिर गया और उसी समय घोड़े की मृत्यु हो गई। फिर भी इन्होंने हार नहीं माना और यमुना तट पर अंग्रेजों ने भी फिर खाई रानी से हार, और यमुना तट पर फिर अंग्रेज उनको घेर लेते हैं, लेकिन वहां फिर अंग्रेजों ने हार खाई है। और विजयी रानी आगे चली, किया ग्वालियर पर अधिकार, और जा करके उन्होंने लड़ते लड़ते और ग्वालियर को हासिल कर लिया, यानी ग्वालियर को जीत लिया, ठीक है। अंग्रेजों के मित्र सिंधिया, सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी। अंग्रेजों के जो मित्र है सिंधिया, उन्होंने राजधानी को छोड़ दिया। और फिर से वही बात कि बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी। ये जो बुंदेला जाति था, इनके मुंह से एक ही कहानी निकल रहा था कि जो वो रानी थी खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। अगला लेयर है, विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई। वहां जीत तो गए लेकिन वहां फिर अंग्रेजी, अंग्रेजों की सेना घेर ली, ठीक है। अब, अब के जनरल स्मिथ समूह था। अब इस बार स्मिथ जो था, जनरल स्मिथ, उसका समूह था, उसके मुंह, उसने मुंह की खाई थी। अब बेचारा वो भी मुंह की खाया, यानी कि वो भी यहाँ पे हार करके चला गया। काना और मुंद्रा या रानी के संग आई थी। इनकी ये जो सहेली है ये दोनों इनके साथ आई थी। युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी और युद्ध के क्षेत्र में इन दोनों ने, कौन, काना और मुंद्रा, एकदम इन्हीं की तरह वो भी वीर थी और लड़ाई कर रही थी। अब देखिए, लेकिन एक और यहाँ पे क्या हुआ देखते हैं। पर पीछे हीरोज आ गए। हीरोज भी एक अंग्रेज था, ब्रिटिश का एक अधिकारी था, यानी कि पर पीछे हीरोज आ गया। हाय घिरी अब रानी थी, अब रानी चारों तरफ से घिर चुकी थी। और फिर वही बात कि बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अगला देखते हैं, तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार। फिर भी रानी ने सबको मार करके और वहां पे सैन्य के पार चली गई, किंतु सामने नाला आया। और कहा जाता है ना कि जब नसीब में मौत लिखा होगा तो बदलने से नहीं बदलता है। यहाँ पे वही लिखा गया है कि किंतु सामने एक नाला आ गया और यह संकट विषम अपार, और ये बहुत ही दुखद संकट था। घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, उनका घोड़ा तो एक मर चुका था कालपी में, ठीक है, याद रखिएगा मल्टीपल चॉइस में ये पूछा जा सकता है कि घोड़ा कहाँ मर गया, तो कालपी में, ठीक है। ये घोड़ा नया था और वहां पे नया होने के कारण उसके पैर उसमें फंस गए, इतने में आ गए, और जैसे ही पैर फंस गए उतना ही में रानी जैसे गिरी, चारों तरफ से अंग्रेजों ने उन्हें घेर लिया। रानी एक और शत्रु बहुतेरे, बहुत सारे शत्रु थे और रानी अकेले थी। होने लगे वार पर और, और एक लगातार उन पर वार पर वार होने लगा। और उस समय जब रानी घिरी हुई थी, घायल होकर गिरी सिंहनी, यानी कि सिंहनी का मतलब शेरनी होता है, ठीक है, घायल होकर गिरी शेरनी, उस, उसे वीर गति पानी थी और वीर गति ही पानी थी, यानी लड़ते लड़ते ही उनको मरना था, क्योंकि बचपन से ही उनको युद्ध करने का ही शौक था, ठीक है। और बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अब फिर अगला लेयर हम लोग देखते हैं। रानी गई सिधार, यानी स्वर्ग में सिधार गई, स्वर्ग चली गई, जन्नत में चली गई, ठीक है। रानी गई सिधार, चिंता अब उनकी दिव्य सवारी थी, यानी, यानी चिंता नहीं, सॉरी चिता है, ठीक है, यानी अब उनका चीता ही सवारी थी, अब वो चीता पर चली गई, यानी कि दाह संस्कार जिस तरह जलाया जाता है, ठीक है, वैसे ही चीता ही अब उनकी सवारी थी। मिला तेज से तेज, तेजी की सच्ची अधिकारी थी, अभी उम्र कुछ तेज की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, यानी अभी उनका उम्र तेज का था लेकिन मनुज नहीं थी, मनुज का मतलब मनुष्य नहीं थे, वह एक लग रहा था कि अवतार थी, ठीक है। हमको जीवन, हमको जीवित करने आई वो बन स्वतंत्रता नारी थी, एक स्वतंत्रता की नारी बनके हमको आज़ादी दिलाने आई थी, यानी हमको जीवित करने वो आई थी। अब यहाँ देखते हैं अगला जो है, दिखा गई पथ सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, हमको वो रास्ता दिखा गई, यानी दिखा गई है और सिखा गई है कि हमें किस तरह से रहना चाहिए, अपने जीते जी कभी हार नहीं मानना चाहिए। और फिर बुंदेले बोल रहे हैं कि बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। देखिए कितना मज़ेदार ये कविता बोला गया है सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा। तो उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आया होगा।
तो देखा ना आपने कविता कितना मजेदार था। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।